जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर एक बार बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है आप सभी का। आज हम बात करेंगे V नाम वाले लोगों के बारे में। V नाम वालों के बारे में बात करेंगे, यानी जिनका नाम अंग्रेजी के V अक्षर से शुरू होता है उनके लिए साल 2022 कैसा रहेगा इस बारे में बात करेंगे। 2022 में प्रेम संबंध, वैवाहिक संबंध, कैरियर, स्वास्थ्य, नौकरी, व्यवसाय और धन की बात करेंगे। इसलिए वीडियो को पूरा अंत तक देखें व सुनें, तभी आप V नाम वालों के राशिफल 2022 के बारे में पूरी जानकारी प्राप्त कर पाएंगे। तो चलिए मित्रों शुरू करते हैं। पहले V नाम वाले लोगों के आर्थिक जीवन की बात करेंगे। V नाम वालों के आर्थिक जीवन की बात करेंगे तो आर्थिक जीवन में जो लोग नौकरी पेशा लोग हैं उनके लिए साल बढ़िया रहेगा। आपका भाग्य मजबूती से आपका साथ देगा, जिससे आपके सभी कार्य बनेंगे। नौकरी में आपको मनचाहे ट्रांसफर के योग भी बनेंगे। इस साल आप अपने कार्य में काफी मजबूती से डटे रहेंगे और आपका ज्ञान आपके कार्य में नजर आएगा और आपको आगे बढ़ने में मदद मिलेगी, जिससे आपका आर्थिक जीवन भी अच्छा होगा और आपके काम की तारीफ होगी और आपकी स्थिति मजबूत होगी। साल के अंतिम महीनों में आपकी सैलरी भी बढ़ सकती है और आर्थिक दृष्टिकोण से ये साल V नाम वालों के लिए सामान्य रहने वाला है। आमदनी के नए रास्ते खुलेंगे, हालांकि जितनी आमदनी होगी खर्चा भी उसी तरह आपका बढ़ा रहेगा। इसका मतलब ये होगा कि आर्थिक स्थिति जिसकी तस बनी रह सकती है। लेकिन 13 अप्रैल से आपकी आय के हालात बदल सकते हैं और इस दौरान धन के मामले में कुछ बचत आप कर सकते हैं। लेकिन अगर आप निवेश करने की सोच रहे हैं या किसी को पैसे उधार देने की सोच रहे हैं तो ऐसा करने से आपको अभी बचना चाहिए या फिर जांच परख कर इन्वेस्टमेंट करें या लेन देन करें। आपकी आर्थिक स्थिति में सकारात्मक बदलाव देखे जाने की संभावना है। वहीं अप्रैल के महीने में आप अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए काफी धन खर्च कर सकते हैं और अप्रैल महीने के बाद अपने इन्वेस्टमेंट वगैरह भी कर सकते हैं। इस दौरान आप चाह कर भी धन बचत नहीं कर पाएंगे और साल के आखिर में खर्चे ज़्यादा भी बढ़ सकते हैं आपके। वैसे पूरा साल आपके लिए अनुकूल दिख रहा है और जो जातक नई जॉब यानी कि नौकरी की तलाश में है, प्राइवेट नौकरी की तलाश में है, उनके लिए साल बेहतर रहेगा और जनवरी महीने के मध्य में आपको किसी प्रकार की गुप्त स्रोतों से अच्छा लाभ मिल सकता है। वहीं अप्रैल के महीने में आपके व्यापारिक संबंधों में मजबूती देखने को मिलेगी। आपको धन लाभ होने की संभावना भी अधिक रहेगी और ये समय आपके संबंध उच्च अधिकारियों और सहकर्मियों के साथ मधुर रह सकते हैं और इस दौरान व्यापारिक कार्यों में सफलता के योग भी दिख रहे हैं। और अगस्त से सितंबर के बीच आपके V नाम वाले जातकों के कार्य क्षेत्र पर, यानी आपको कार्य क्षेत्र में तरक्की मिल सकती है, भाग्य का साथ मिल सकता है, जो कि V नाम वालों के लिए हर तरह से अच्छा होगा। और अप्रैल से लेकर सितंबर तक का समय V नाम वालों के लिए व्यापार करने के साथ साथ नए व्यापार को शुरू करने के लिए भी अच्छा समय है। V नाम वालों की शिक्षा की बात करें तो V नाम वालों के लिए साल 2022 शिक्षा के लिहाज से बढ़िया रहने की उम्मीद है। खास करके वो छात्र जो किसी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए साल पॉजिटिव रहेगा, सकारात्मक नतीजे देने वाला हो सकता है। और जनवरी महीने के मध्य में V नाम वालों को उच्च शिक्षा प्राप्त करने के अवसर भी मिल सकते हैं। इसके अलावा ऐसे छात्र जो किसी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उन्हें इस अवधि के दौरान सफलता भी मिल सकती है। और 13 अप्रैल से छात्रों को अच्छे परिणाम मिलेंगे, खासकर ऐसे छात्रों को जो नए शिक्षण संस्थानों में यानी नए किसी स्कूल में दाखिला लेने की सोच रहे हैं तो वो भी उनको मिल सकता है और इस कार्य में सफलता भी मिल सकती है। और V नाम वालों के लिए शिक्षा के लिहाज से अनुकूल समय रह सकता है। और इस दौरान जो जातक कंपटीशन एग्जाम की तैयारी में सफल तैयारी कर रहे हैं वो सफल भी हो सकते हैं और छात्रों को उम्मीद के अनुसार फल प्राप्त होने की संभावना भी बनी रहेगी। V नाम वालों के पारिवारिक जीवन की बात करें तो अप्रैल महीने के दौरान आपको अपने पिता के साथ संबंधों को थोड़ा सजग रहना होगा। पिता से किसी बात को लेकर वाद विवाद ना करें, वरना आपके पिता के साथ संबंध खराब हो सकते हैं। इसकी वजह से घर में तनाव की स्थिति बन सकती है। लेकिन बाद में मई से अगस्त के बीच आपके माता पिता दोनों के स्वास्थ्य का भी ध्यान आपको रखना पड़ेगा। हालांकि उनके स्वास्थ्य अच्छे रहेंगे, फिर भी अगर आपके माता पिता को कोई स्वास्थ्य समस्या है तो ध्यान अवश्य रखें। और आपके आगे के महीनों में बेहतर नतीजे मिलेंगे और इन महीनों के दौरान परिवार के किसी बुजुर्ग को लंबे वक्त से चल रहे किसी रोग से मुक्ति भी मिल सकती है, जिसकी वजह से आपका मानसिक तनाव भी कम होगा। और V नाम वालों के स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य के मामले में आपको सामान्य से परिणाम मिलेंगे। अप्रैल से सितंबर के मध्य की अवधि स्वास्थ्य के लिहाज से उतनी बेहतर नहीं रहने वाली है और इस अवधि के दौरान आपको अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखने की जरूरत भी होगी। वहीं मई के मध्य के दौरान आप मानसिक तनाव में भी आ सकते हैं थोड़ा। और दूसरी तरफ मई से अगस्त तक के समय के दौरान अपने माता पिता का स्वास्थ्य आपका ध्यान रखना पड़ेगा, जैसा मैंने बोला है। हालांकि स्वास्थ्य बेहतर होने की संभावना बनी रहेगी, लेकिन इस साल के आखिर में आपको खुद के स्वास्थ्य के प्रति भी थोड़ा सजग रहने की जरूरत है। और इस दौरान आप कोशिश करें कि स्वास्थ्य से जुड़ी छोटी मोटी समस्याएं अगर हैं तो उनको नज़रअंदाज बिल्कुल ना करें। कुल मिलाकर परिणाम अच्छे रहेंगे, लेकिन मिले जुले परिणाम ही मिलेंगे स्वास्थ्य को लेकर।
V नाम वालों के प्रेम संबंधों की बात करें तो ये साल आपके प्रेम जीवन के लिए सामान्य रहेगा और आपको इस साल प्रेम संबंधों को लेकर थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा और आप अपने प्रेमी या प्रेमिका पर कम ध्यान दे पाएंगे। इस वजह से आप अपने प्रेमी या प्रेमिका का दिल दुखा सकते हैं और बार बार आपको इस बात को जताएंगे कि आपने उनकी कदर करना कम कर दिया है, लेकिन आप इन बातों को नहीं समझेंगे तो आपका रिश्ता खराब हो सकता है और आपके बीच दिक्कतें बढ़नी शुरू हो जाएंगी। और V नाम वाले जातकों के लिए अच्छा यही होगा कि समय रहते आप जाग जाएं और ऐसी नौबत ही ना आने दें और साल का मध्य आपके प्रेम जीवन के लिए अच्छा रहेगा। और इस साल के शुरुआत में V नाम वालों की लव लाइफ जो है बेहतर रह सकती है और 25 अप्रैल से जून तक का जो समय है वो V नाम वालों के लिए खास रह सकता है। और इस समय के दौरान नए प्रेम संबंध के योग भी बन रहे हैं, खासकर ऐसे जातक जो इस नए साल में किसी को प्रपोज करने की सोच रहे हैं, उनके लिए समय ये वाला अच्छा रहेगा। और 10 अगस्त से दिसंबर तक के बीच के समय जो है आपके लिए प्रेम संबंधों के लिहाज से मिला जुला रहने वाला है, क्योंकि इस समय आप एक दूसरे के करीब तो आएंगे लेकिन इस दौरान आपको थोड़ा सावधान रहने की भी जरूरत होगी। और इस समय के बीच आपको कोशिश करनी है कि अपने पार्टनर के साथ फालतू की बातों को लेकर वाद विवाद ना करें और कोशिश करें कि आप शांत होकर पार्टनर की बातों को सुने, समझें और समझाएं। और साल 2022 का आखिरी महीना यानी कि दिसंबर का महीना, दिसंबर के महीने के आखिर में आपके प्रेम संबंधों में एक नई ऊर्जा वाला महीना साबित हो सकता है और आपके प्रेम जीवन में रोमांस बढ़ने की संभावना भी बनी रहेगी। प्रेम जीवन सुखद रहेगा और आप अपने प्रेमी या प्रेमिका के साथ में काफी अच्छा समय भी व्यतीत करेंगे। B नाम वालों को इस वर्ष अपना प्रेम मिल सकता है, खासकर 25 अप्रैल से इसके लिए समय अच्छा होगा। जो लोग अब तक सिंगल हैं उन्हें अपने योग्य पार्टनर भी मिल सकता है। B नाम वाले जो लोग शादी के लिए सही पार्टनर की तलाश कर रहे थे उनकी भी तलाश इस वर्ष पूरी हो सकती है। और इस साल जो लोग शादी योग्य हैं और शादी करना चाहते हैं उनकी शादी हो सकती है। जो लोग प्रेम संबंधों में भी हैं और शादी करना चाहते हैं तो उनको अपने परिवार वालों को मनाने में मुश्किल होगी, आसानी से उनके घर वाले राजी नहीं होंगे, इसलिए ज़्यादा मनाना पड़ेगा तब बात बन सकती है। तो जो लोग प्यार की तलाश में हैं, सच्चा प्रेमी या प्रेमिका इतनी आसानी से नहीं मिल पाएगा इस वर्ष, इसलिए इस संबंधों में आगे बढ़ने से पहले जांचना और जानना बहुत जरूरी है। V नाम वाले लोगों के वैवाहिक जीवन की बात करें तो इस साल आपके वैवाहिक जीवन में परिणाम जो है मिश्रित मिलेंगे और V नाम वालों को इस साल की शुरुआत में आपका वैवाहिक जीवन तो अच्छा रहेगा, लेकिन वाद विवाद से बचना होगा। खासकर ससुराल पक्ष से वाद विवाद से बचना जरूरी होगा और इस दौरान आपको अपने दाम्पत्य जीवन में एक प्रकार का नयापन देखने को मिल सकता है।
और इस नएपन से आप दोनों के रिश्तों में एक नई ऊर्जा के आने की संभावना बनी रहेगी, जो आपके वैवाहिक जीवन को और भी ज़्यादा सुखद बना सकती है। साथ ही आपको 27 जून से 10 अगस्त तक थोड़ा सावधानी बरतने की सलाह दी जाती है। ऐसे में आप एक दूसरे से संयमित होकर बात करें तो बेहतर होगा। और इस समय पर आपके दाम्पत्य जीवन में भी विवाद हो सकते हैं। झगड़ों और क्लेश की वजह से रिश्तों में तनाव आ सकता है और V नाम वाले लोगों को अपने रिश्तों को लेकर थोड़ा सतर्क रहने की जरूरत है। अपने बीच शांति बनाए रखें, धैर्य बनाए रखें, संयम से कार्य लें, कोई मतभेद ना करें, कोई गलतफहमियां ना पालें, कोई व्यर्थ के बाद विवाद ना करें और बातचीत के दौरान अपने शब्दों का सही तरह से चयन करना बहुत जरूरी है। हमेशा संयम में रहकर पार्टनर के साथ बातचीत करें। ऐसा न करने से आपके रिश्ते खराब हो सकते हैं और रिश्तों में दरार आ सकती है। आपके रिश्ते में प्यार और रोमांस की बढ़ोतरी होगी। एक दूसरे के साथ काफी अच्छा वक्त बिताने का मौका भी मिलेगा। इस साल आप अपने प्रेम जीवन में आगे बढ़ेंगे और आपको अपने प्रेमी और प्रेमिका को ज्यादा समझने का मौका भी मिलेगा। वैवाहिक जीवन इस साल सामान्य रहेगा, लेकिन गलत फहमियां हो सकती हैं। इस स्थिति से बचने के लिए आपको अपनी ओर से हर संभव कोशिश करनी होगी और आप अपने जीवन साथी के साथ अच्छा समय भी बिताएंगे। और V नाम वाले जो लोग हैं प्रेम में एक दूसरे के प्रति अपनी जिम्मेदारियां भी निभाएंगे। तो कुछ इस तरह के परिणाम मिल सकते हैं V नाम वाले लोगों को वर्ष 2022 में। तो मित्रों, आज मैंने आपको V नाम वालों के वार्षिक राशिफल में कुछ चर्चा की। ये राशिफल सामान्य राशिफल है और ये सभी जातकों पर पूर्ण रूप से प्रभावी होगा ऐसा बिल्कुल भी संभव नहीं है। आप सभी स्वस्थ रहें, आयुष्मान रहें, धनवान रहें, ऐसी मेरी श्री कृष्ण भगवान से प्रार्थना है। जय श्री कृष्ण।